आज मैं आपको इलायची से जुड़े हुए पांच महा उपाय बताऊंगी। पहले महा उपाय की बात करती हूँ। क्या आप सुंदर बीवी पाना चाहते हैं? हर थर्सडे को सुबह पांच इलायची पीले कपड़े के साथ किसी गरीब को दान दें। ये उपाय कम से कम पांच थर्सडेज करें। इस उपाय से जल्दी ही लाभ होगा। अब दूसरे महा उपाय की बात कर लेते हैं। क्या आप जल्दी शादी करना चाहते हैं? ये उपाय शुक्ल पक्ष के पहले थर्सडे को किया जा सकता है। इस प्रयोग में मंदिर में थर्सडे की शाम को दो हरी इलायची के साथ पांच तरह की मिठाई शुद्ध घी के दीपक के साथ जल अर्पित करना चाहिए। अगर फीमेल हैं तो पहले गुरुवार को करें और पुरुष हैं तो शुक्रवार को करें। अब तीसरे महा उपाय की जानकारी दे देती हूँ। क्या कंपटीशन में पास नहीं हो रहे? पढ़ाई अच्छी नहीं चल रही? शुक्ल पक्ष के पहले थर्सडे को सनसेट से ठीक आधा घंटा पहले बड़ के पत्ते पर पांच अलग अलग तरीके की मिठाइयाँ और दो छोटी इलायची पीपल के पेड़ के नीचे श्रद्धा भाव से रखाएं। अपनी पढ़ाई के लिए भगवान से प्रार्थना करें। घर आते समय पीछे मुड़कर नहीं देखें। इस तरह बिना सीक्वेंस को टूटे तीन थर्सडेज कंसेक्यूटिवली आपको करना है। अब हम जानेंगे आज का चौथा महा उपाय। इसकी बात कर लेते हैं। क्या पावर्टी दूर नहीं हो रही? बहुत परेशान है तो किसी ज़रूरतमंद को पैसे के साथ हरी इलायची दान करें। जैसा जब भी मौका मिले करते रहें। साथ ही आप अपने पर्स में हमेशा पांच इलायची ज़रूर रखें। अब हम जानेंगे क्या है आज का पांचवा और आखिरी महा उपाय। क्या आपकी सैलरी और प्रमोशन आपके मन मुताबिक नहीं है? आज से ही रोज़ रात में एक कपड़े में एक इलायची को बांधकर तकिए के नीचे रखकर सो जाएं और सुबह किसी ज़रूरतमंद को कुछ पैसे के साथ दान करें। ऐसा सात हफ्तों तक लगातार करें। रोज़ नहीं कर सकते तो एक दिन सिलेक्ट कर लीजिए, उसी दिन कीजिए।